चीन में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण का असर भारत के फार्मा इंडस्ट्री पर पढ़ने लगा है भारत के फार्मा इंडस्ट्री सक्रियत दवा समख्री यानि API और थोक दवाओं के लिए चीन के भरोसे है चीन में कुरोना के मामले बढ़ने से इन प्रोडक्स के दाम में भारी तीजी दर्ज की जा रही है पिछले कुछ दिनों में प्रमुक एपि आई 12 से 25 फिजदी महंगी हो गई है कारूबार जगत को डर है कि इससे सप्लाई चीन पर प्रेक लग सकता है जिससे मार्जीन कम होगा और दवाओं के दाम पढ़ चाहेंगे आशंका है कि इससे दवाओं की कमी भी हो सकती है दरसल कुरोना महमारी के ताजा लहर के चलते चीन में एपि आई की घरेलू डिमांड और खफ़त में उच्छाल आया है इस वज़ा से चीन ने दूसरे देशों में एपि आई का एक्सपोर्ट खटा दिया है फार्मा इंडस्ट्री के मुताबिक एजित्थ्रोमाइसिन, पेरासिटमोल, ओरल और इंजक्टेबल एंटिबायोटिक्स के एपि आई की कीमतों में उच्छाल देखने को मिला है कोरोना के साथ ही चीनी नी वियर के दोरान भी जनवरी में चीन से आने वाली सप्लाई अनियमित हो जाती है आईए अब देखते हैं बीते दो सप्ताह में किस तरह से एपि आई की कीमतों में पढ़ोतरी हुई है बीते दो हफटो में पैरासितमोल के API की कीमत 4500 रोप़े से बढ़कर 5500 रूपै प्रतिक किलोग्राम हो गई है 15 दिनों में 15 फिज़ी इजाफर के साथ EGYTHRO MYCINE की कीमत 8700 रूपै से बढ़कर 10,000 रूपै प्रतिक किलोग्राम हो गई है एंटिबायोटिक एमक्सिसिलीन के API 2850 रुपे से 13 फिस्दी बढ़कर 3200 रुपे प्रतिक किलोग्राम हो गया है API Potassium Claywoolnet की कीमत 17,000 रुपे से बढ़कर 19,000 रुपे प्रतिक किलोग्राम हो गयी है भारत में API समयत जविक रसायनों का आयात 2021-22 में 49 फिस्दी बढ़कर 12.5 अरब डॉलर का हो गया है ये दवाओं को बनाने में काम आने वाले कच्चे माल के लिए हमारी चीन पर निरभरता का सबुक्त है हालाद बिगरने की बड़ी वज़ा ये है कि पहले तो जीरो कोवीट पॉलिसी के तहट चीन में प्रोडक्शन में गिरावटाई थी और अब कोवीट की नई लहर के चलते इसमें कम ही आ रही है आशंका है कि अगर चीन में यही हालाद बने रहे तो अगले कुछ महीने भारतिय फार्मा जगत के लिए बेहत मुश्किल भरे सावित हो सकते हैं आज तक देरो